अब exercise 3.2 का हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 है, tell whether the statement is true false. इसमें हम लोग को ट्रू और फॉल्स बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं, the mode is always one of the number in data. तो पूछ रहे हैं कि क्या mode जो है वो हमारे जो ऑब्जर्वेशन दिए होते हैं उन्हीं में से एक होता है। तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा हमारा। क्योंकि mode क्या होता है, mode हमारा होता है जो सबसे ज़्यादा बार नंबर आया होता है हमारे डाटा में, वही हमारा mode होता है। इसका मतलब जो नंबर कई बार आया होगा वही हमारा mode होगा। तो वो किस में होगा, जो हमारे ऑब्जर्वेशन दिए होंगे उसी में होगा। इसका मतलब जो mode होगा वो हमेशा वही नंबर होता है जो हमारे डाटा में दिया गया। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 2 है, the mean is one of the number in data. तो mean जो है हमारा वो भी क्या उन्हीं नंबर में से एक होता है। तो ये हम लोग कह सकते हैं हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ज़रूरी नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम लोग कुछ डाटा ले लेते हैं, मान लेते हैं 1 2 3 4 एंड 5, इनका हमें mean निकालना हो तो हम लोग क्या करेंगे, इनको ऐड करेंगे 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 upon number of observation कितने हैं, 1 2 3 4 5। तो 5 से डिवाइड करेंगे, हमारा आ जाएगा 1 plus 2 3, 3 plus 3 6, 6 plus 4 10, 10 plus 5 15, 15 upon 5 हो जाएगा। डिवाइड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, तो mean क्या आ गया हमारा। अब सेकंड एग्जांपल लेते हैं, तो हम नंबर मान लेते हैं 1 2 7 9 एंड 11, ये हमारे ऑब्जर्वेशन दिए गए हों। अब हम लोग इसका mean निकालते हैं, तो क्या हो जाएगा 1 plus 2 plus 7 plus 9 plus 11, और इसको डिवाइड कर देंगे 5 से, तो क्या हो जाएगा हमारा 1 2 3, 3 प्लस 7 10, 10 प्लस 9 19, 19 प्लस 11 हो जाएगा हमारा 30, 30 अपॉन 5, 5 से डिवाइड करेंगे, 5 6 हो जाएगा हमारा 30। तो हमारा जो mean आ गया वो क्या आ गया, 6 आ गया, और 6 हमारा इस ऑब्जर्वेशन में कहीं पे हमको इस डाटा में नहीं दिया गया। इसका मतलब जो mean है वो हमारा हो भी सकता है कि डाटा वाला नंबर हो, नहीं भी हो सकता है कि डाटा वाला नंबर ना हो, कुछ और हो। हम लोग क्या लिख देंगे यहाँ पे, मे बी ट्रू, तो हो सकता है ये ट्रू हो।
मगर क्या ज़रूरी नहीं है। अगला देखते हैं question number three, the median is always one of the number in data. तो पूछ रहे हैं क्या जो median है वो हमेशा हमारा वही नंबर होता है जो हमारे data में दिया गया है। तो फिर इसका जवाब है हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि median क्या होता है, median होता है हमारा जो हमारा मिडिल नंबर होता है वही हमारा median होता है। तो हमारा median क्या होगा कि ऑड अगर नंबर दिए गए होंगे तो हमारा मिडिल नंबर होगा, मगर अगर इवन नंबर होगा तो उसके लिए वो ट्रू नहीं होगा, क्योंकि median कुछ और आ जाएगा जो हमारे data में नहीं दिया गया होगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि true for odd number and false for even number. अब इसका last question, question number fourth है, the data has mean nine. हमको data दिया गया है, इसका पूछा है mean क्या नाइन होगा, तो हम लोग mean फाइंड करते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, तो data हम लोग को दिया है six four three eight nine twelve thirteen nine. तो mean निकालेंगे, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन करेंगे, six plus four plus three plus eight plus nine plus twelve plus thirteen plus nine. Divide करेंगे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, कितने हैं हमारे, one two three four five six seven eight, तो हमारे एट ऑब्जर्वेशन है। सम करेंगे इनको, सिक्स प्लस फोर हम लोग का हो जाएगा sixty four, sixty four upon eight क्या हो जाएगा, एट वन जा एट, एट एट जा सिक्सटी फोर। तो हमारा mean क्या आ गया, एट। तो इसमें क्या दिया गया था, इसका mean क्या कह रहा था कि mean नाइन है, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। क्यों फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि mean इस data का कितना आ रहा है, एट आ रहा है।